तो स्वागत आपका चेला बोरक का यूटूब चैनल की गुरू बोरकनाद महाराज कीज़ए तो दोस्तों मैं आपको बात कर रहा हूँ आज कि पित्र की समस्या बहुत ज्यादा होती है और सबसे पहली चीज तो यह समझने वाली कि पित्रों की समस्या है उसके लक्षन क्या है पहला लक्षन आपके घर में माता पिता या पती पतनी में बिना बात की तकरार होना लडाई होना जखड़ा होना जबर्दस्ती कोई मतलब नहीं है कोई मुद्दा महीं है फिर भी हमेशा लड़ाई होती लेगी जखड़ा होता लाएगा वो दूसरों को बहुत प्यार करते हैं वो दूसरों को चिलाना ने चाहते हैं वो लड़ना ने चाहते हैं पर वो हमेशे लड़ पड़ते हैं लड़ाई हैं हो जाती हैं तो यह एक पूरी तरह से निशानी है कि आपके घर में पित्र दोश है पित्त्रों की समस्या है दूसरा कोई भी विक्ति बिमार होता है जल्द ईल्द ईल्द इल्द बिमार पड़ता रहता है रिपोर्ट्स डॉक्टर हमेशा नौर्मल आती है उसकी बिमार होता है मैं यहां यह नहीं कहा रहा हूँ कि बहुत ज़दा गंभीर बीमार हो गया, जल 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 बीमार होता रहता है, ठीक हो रहता है, बीमार होता रहता है, ठीक हो रहता है, तो अगर ऐसा किसी भी विक्ति के साथ आपके परिवार में होता है, या आपके साथ परिवार में होता है, तो आप यह मान के चलेगा, कि आपक कोई नौकरी करते हैं या कोई रोजगार है, बिजनिस है, दुकान है, कुछ भी है आपका, तो वो चल भी रहा है और नहीं भी चंड रहा है, कभी भी उसमें नुकसान हो रहा है, मतलब रिोस्ट नहीं हो रही है, उसमें बड़ोत्तुरी नहीं हो रही है, ठीक है? पर नुपसान हो जाता है कभी भी नुपसान हो जाता है कभी भी कोई चीज उपर नीचे हो जाती है आपको लग रहा कि अब भोबड़ी होने वाला है कोई डील होने वाली है वो डील रोग जाती है तो ऐसा कभी भी अगर ऐसा होता है तो आपके घर में पित्रों की समय स्या है चौता जो बच्चे competitive exams दे रहे हैं जो नौकरी के लिए तैयारिया कर रहे हैं जो किसी भी चीज के लिए government की जॉब के लिए तैयारिया कर रहे हैं उनकी तैयारी होती है पर हो नहीं पाती पेपर याद नहीं रह पाते होंने एक्साम के समय पे या कोई भी चीज वो छूड़ जाती है फेल हो जाते है तो ये सब पित्रों की समस्या के कारण होता है ये सारे संकेद पित्रों की समस्या के है ये सारे संकेद आपको बताते हैं कि आपके घर में पित्रों के समस्या बन चुकी है आपके घर में पित्रों के समस्या है तो बंदू हो तो दोस्तों तो मेरे भगतों आप किसी के पीछे ऐसे मत भागे दो और ये मत की किसी ने करा दिया कुछ भी कर दिया पहले आपके घर में समस्या क्या है उसके बाद कुछ उपाय कीजिए कोई उठा के उपाय मत कीजिए किसी भी का वीडियो देखके कोई उपाय मत कीजिए कुछ भी देख लेते हैं कुछ भी करना लगते हैं शोई बढ़ देते हैं आप लोग यहां तक कि चेला गोरक का पित्रों की वजह से है अब पित्रों की समस्या कई कारणों से हो सकती है कई वजहों से हो सकती है ठीक है आज सबसे मैंने सबसे चोटी सी वीडियो बना लोग जादा लंबी वीडियो बना नहीं रहा है इसलिए मैं आज मैंने आपको यह बताया है कि पित्रों की समस्या होत आप लोगों को उसमें पित्रों की समस्या होती क्यों है और उनका उपाय क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा पर अगर ये जो लक्षे में बताएं अगर ये होती है आपके आपके आपको पित्रों की समस्या ये पक्का मांगे रखेगा और आपको जो उपाय करना हो पित्र आजिकर पासे आप चैनल पर बने रहें जैजे गुरुब रक्षना जैजे धामागार